नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप सानू शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में लाल किले की प्राचीर से तिरंगा फहराया और राष्ट्र को संबोधित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद और तुष्टिकरण के खिलाफ सामूहिक लड़ाई का आह्वान किया। सरकार पारंपरिक कौशल रखने वालों के लिए अगले महीने विश्वकर्मा योजना शुरू करेगी। प्रधानमंत्री ने पंद्रह हजार स्व सहायता समूहों के माध्यम से महिलाओं को ड्रोन चलाने का प्रशिक्षण देने की नई योजना की घोषणा की। प्रधानमंत्री ने कहा, सरकार जन औषधि केंद्रों की संख्या दस हजार से बढ़ाकर पच्चीस हजार करेगी। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्र आज सतहत्तरवां स्वाधीनता दिवस मना रहा है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीर से राष्ट्रीय ध्वज फहराया। देश के 140 करोड़ जनता को आजादी के महान पर्व पर शुभकामनाएँ देते हुए प्रधानमंत्री ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव जैसे अनगिनत वीरों के बलिदान और योगदान का स्मरण किया। उन्होंने कहा कि उस पीढ़ी में शायद ही कोई व्यक्ति होगा जिन्होंने आजादी के संघर्ष में योगदान और बलिदान न दिया हो। प्रधानमंत्री ने कहा कि यह वर्ष रानी दुर्गावती की पांच सौवीं जयंती का वर्ष है। यह वर्ष मीराबाई के पांच सौ पच्चीस वर्ष का भी वर्ष है। इस बार छब्बीस जनवरी हमारे गणतंत्र दिवस की पचहत्तरवीं वर्षगांठ होगी। पल पल प्रेरणा और पल पल संकल्प का इससे बड़ा अवसर नहीं होगा। उन्होंने प्राकृतिक आपदाओं में जान गंवाने वालों को श्रद्धांजलि अर्पित की। प्रधानमंत्री ने मणिपुर में हिंसा के दौर और मां बहनों के साथ अत्याचार पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि शांति से ही समाधान का रास्ता निकलेगा और इसके लिए केंद्र और राज्य सरकार को मिलकर प्रयास करने होंगे। प्रधानमंत्री ने कहा कि इतिहास में कई बार ऐसी घटनाएँ होती हैं जो सदियों तक अपनी अमिट छाप छोड़ जाती है। कई वर्ष पहले देश गुलामी की जंजीर में जकड़ा हुआ था। भारत के वीरों ने आजादी की लौ जलाए रखने और, और बलिदान की परंपरा बनाए रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। प्रधानमंत्री ने कहा कि जनचेतना, त्याग और तपस्या के कारण देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ। हम ऐसे कालखंड में जी रहे हैं जब अमृतकाल का पहला वर्ष है। इस कालखंड में उठाए गए कदम, त्याग और तपस्या आने वाले एक हजार साल के इतिहास का निर्माण करेंगे। उन्होंने कहा कि गुलामी की मानसिकता से निकलकर देश आज जी जान से आगे बढ़ रहा है। श्री मोदी ने कहा कि विश्व भर में भारत की चेतना और सामर्थ्य के प्रति नई आशा और विश्वास बढ़ा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत आज पुरानी सोच और पुराने दर्रों को छोड़कर आगे बढ़ रहा है।
बड़ा सोचना, दूर का सोचना हमारी सरकार की कार्यशैली रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज करीब पांच हजार अमृत सरोवर पर कार्य चल रहा है। अठारह हजार गांवों तक बिजली पहुंचाने जैसे भी लक्ष्य हासिल किए जा रहे हैं। इससे पहले श्री मोदी ने लाल किले पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया और सेना बैंड की राष्ट्रीय सलामी ली। भारतीय वायुसेना की दो उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर ने कार्यक्रम स्थल पर फूलों की वर्षा की। देश भर से विभिन्न व्यवसायों के लगभग अठारह सौ लोगों को उनके जीवन साथी के साथ विशेष अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था। इसमें सरपंच, जीवंत गांव के प्रतिनिधि, किसान संगठन, प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक, नर्स और मछुआरे शामिल थे। लाल किले से प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें भ्रष्टाचार के खिलाफ नफरत का माहौल बनाना है। उन्होंने कहा कि सरकार प्रौद्योगिकी के माध्यम से भ्रष्टाचार से मुक्ति का प्रयास कर रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले नौ साल में लगभग दस करोड़ लोगों के नाम पर किए जा रहे फर्जीवाड़े को रोकने का पवित्र काम किया गया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि one world one family one future की सोच को लेकर आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि सीडीआरआई समाधान के रूप में दुनिया को उपलब्ध कराया है। श्री मोदी ने कहा कि आज भारत विश्व मंगल की नींव डाल डाल रहा है। इसे आगे बढ़ने के लिए सबको प्रयास करना होगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें आने वाले पीढ़ी को ऐसी समृद्ध और संतुलित देश देना है जिसमें उन्हें छोटी छोटी चीजों को पाने के लिए संघर्ष न करना पड़े। उन्होंने कहा कि यह अमृत काल कर्तव्य काल है। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले पचहत्तर वर्षों में कुछ कुरीतियों ने हमारे जीवन में घर बना लिया है। इसमें भ्रष्टाचार, परिवारवाद और तुष्टिकरण तीन प्रमुख बुराई है। उन्होंने कहा कि हमें आगे बढ़ना है तो भ्रष्टाचार से मुक्ति पानी होगी। परिवारवाद ने देश को जकड़ कर रखा है। तुष्टिकरण ने हमारे राष्ट्रीय चरित्र को तहस नहस कर दिया है। उन्होंने कहा कि हमें भ्रष्टाचार, परिवारवाद और तुष्टिकरण की तीन कुरीतियों को दूर करना होगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि परिवारवाद और तुष्टिकरण की बुराइयां लोकतंत्र को कमजोर करती है। उन्होंने कहा कि कुछ राजनीतिक दल परिवारों को परिवार के लिए परिवार द्वारा के मंत्र पर काम कर रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि तुष्टिकरण की सोच और राजनीति ने सामाजिक न्याय पर कुठाराघात किया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि दो हज़ार चौदह में किए गए परिवर्तन के वादों को पूरा करने के लिए रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म के कारण विश्व में बदलाव बदला गया है। उन्होंने कहा कि दो हज़ार उन्नीस में परफॉर्म के कारण लोगों ने समर्थन दिया।
लाल किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री ने कहा कि गरीबों को सतत यू, सस्ता यूरिया उपलब्ध कराने के लिए 10 लाख करोड़ रुपए की सब्सिडी दी जा रही है। श्री मोदी ने कहा कि एमएसएमई कोविड के बावजूद डूबने नहीं दिया गया है। उन्होंने कहा कि वन रैंक वन पेंशन से लाखों जीवन को लाभ हुआ। श्री मोदी ने कहा कि पाँच साल के कार्यकाल में साढ़े तेरह करोड़ लोग गरीबी रेखा से ऊपर आए हैं। उन्होंने कहा कि विश्वकर्मा जयंती पर पारंपरिक औजार बनाने वाले वर्ग के लिए विश्वकर्मा योजना शुरू की जाएगी। इस योजना की शुरुआत करीब चौदह पंद्रह हजार करोड़ रुपए से होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली में लाल किले की प्राचीर से तिरंगा फहराया और राष्ट्र को संबोधित किया। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि सेना के आधुनिकीकरण के लिए निरंतर सुधार किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारा लक्ष्य गाँव में दो करोड़ लखपति दीदी बनाने का है। उन्होंने कहा कि इसके लिए हम नई योजना पर काम कर रहे हैं। इसके लिए महिला स्व सहायता समूह को प्रशिक्षण दिया जाएगा तथा ड्रोन दिए जाएँगे। उन्होंने कहा कि कृषि कार्यों में ड्रोन को लगाया जाएगा। प्रधानमंत्री ने बताया कि पंद्रह हजार महिला स्व सहायता समूह के साथ ड्रोन की सेवा का शुभारंभ कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत की एकता हमें सामर्थ्य देता है, इसलिए विविधता में एकता के मंत्र पर पूरा बल दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हर सेवा श्रेष्ठ होगी, हमारी संस्थाएँ श्रेष्ठ होगी, हमारी श्रेष्ठता के मंत्र के साथ आगे बढ़ेंगे। प्रधानमंत्री ने कहा कि हम महिला केंद्रीय विकास में मंत्र पर आगे बढ़ रहे हैं। महिलाएँ एवं अंतरिक्ष और उद्योग सहित हर क्षेत्र में नेतृत्व कर रही है। सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले की प्राचीर से तिरंगा फहराने के बाद प्रधानमंत्री ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए कहा कि सरकार ने पशुधन को बचाने के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए उनके टीकाकरण में लगाया। प्रधानमंत्री ने कहा कि वरिष्ठ नागरिकों, मध्यम वर्ग के परिवारों ने देश को नई ताकत दी है। उन्होंने कहा कि जन औषधि केंद्र से लोगों को सस्ते दरों पर दवाएँ मिल रही है। आने वाले दिनों में इन केंद्रों की संख्या पच्चीस हजार कर दी जाएगी। इसरो का चंद्रयान तीन मिशन लगभग गोलाकार कक्ष कक्षा में पहुँच गया है। चंद्रमा के चारों ओर एक सौ चौहत्तर किलोमीटर चौड़ा और एक हजार चार सौ सैंतीस किलोमीटर लंबी कक्ष में घूम रहे अंतरिक्ष यान को कल रात एक सौ इक्यावन किलोमीटर चौड़े और एक सौ नवासी किलोमीटर लंबे गोलाकार कक्षा में ले जाने के लिए यान के ऑनबोर्ड इंजन को रेट्रोफायर करके चंद्रमा के करीब ले जाया गया। बेंगलुरु में इसरो टेलीमेट्रिक ट्रैकिंग और कमांड नेटवर्क कल सुबह लगभग साढ़े आठ बजे कक्षा में कमी करने की प्रक्रिया शुरू करेगा। इसके बाद अंतरिक्ष यान 100 किलोमीटर लंबे चौड़े चंद्र गोलाकार कक्षा में प्रवेश करेगा। इसरो का लक्ष्य 23 अगस्त को चंद्रमा की सतह पर चंद्रयान तीन के लैंडर की दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग कराना है। भारत चंद्रमा पर अपना पेलोड उतारने वाला चौथा देश बन जाएगा। रूस की लूना 25 अंतरिक्ष यान भी चंद्र, चंद्रमा की ओर बढ़ रहा है और इसके 21 अगस्त को दक्षिणी ध्रुव में उतरने की उम्मीद है।
नमस्कार, ये AKASHVANI है।
चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर जिस देश का अंतरिक्ष यान सबसे पहले उतरेगा वह यह उपलब्धि हासिल करने वाला पहला देश बन जाएगा।
अभी आप मनोज कुमार शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार।
इसी के साथ ही समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली के प्रगति मैदान स्थित भारत मंडप में नौवें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस समारोह को संबोधित किया।
नमस्कार।
मणि।